Hello friend, welcome back to e learning with Heena ma'am channel. आज हम प्रैक्टिस सेट सेकंड को लेकर आए हैं, यानी हम प्रैक्टिस सेट वन लगा चुके हैं। जब तक हमारा एग्जाम नहीं हो जाता हम क्या करेंगे, प्रैक्टिस सेट लगाते रहेंगे, जिससे क्या होगा, हमारा रिवीजन औरों से बेटर हो सकेगा। तो आपको बस करना क्या है कि आपको जो भी वीडियोस दी जा रही हैं बस उनको देखना है और उनका रिवीजन करना है। उनका जो मैटर है वो आपको telegram channel पर मिल जाएगा, यानी ये भी प्रैक्टिस सेट आपको telegram channel पर मिल जाएगा। उससे क्या होगा कि हमारा स्कोर, हमारा जो टारगेट है वो है हंड्रेड प्लस। तो यानी हंड्रेड प्लस करने पर हम सेफ हैं। वैसे तो अस्सी करके आएँगे तो भी हम सीट पा सकते हैं, पा सकते हैं, मगर हंड्रेड प्लस पर क्या है कि बिल्कुल श्योर है कि हाँ आप करने के बाद आराम से बैठ सकते हैं। चलिए तो बिना समय गवाए शुरू करते हैं अपने क्वेश्चनों को और देखते हैं कि क्या-क्या है। तो देखिए इसका मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट यानी क्वेश्चन है ये, क्योंकि ये हर बार आ चुका है। कौन सा टीका शिशु के जन्म के प्रथम माह में लगवाना चाहिए? यानी जैसे ही शिशु प्रथम माह के अंदर हो तभी उसका टीकाकरण हो जाता है। वह कौन सा टीका है? तो वो हमारा है ऑप्शन देखिए, पहला पोलियो, दूसरा हैजा, तीसरा तपेदिक, चौथा आपका टिटनेस। तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा आपका तपेदिक, क्योंकि ये तपेदिक का टीका जो है प्रथम माह के अंदर लगवा लेते हैं, यानी शिशु जब तक प्रथम माह का होगा उससे पहले ये लग जाता है। अपरिपक्व शिशु वे होते हैं जिनका वजन कम होता है, दो किलोग्राम, तीन के जी, चार के जी और पाँच के जी। तो जिनका वजन क्या होता है, तीन के जी से कम होता है, वही अपरिपक्व शिशु होते हैं। यानी वो क्या होते हैं, तो अपना परिपक्वता अवस्था में नहीं पहुंचते। ध्वनि का अवरुद्ध होना अवस्था है अकलाने का, तुतलाने का, अशुद्ध आचरण आपका उच्चारण की उपयुक्त सभी की। तो जो ध्वनि है उसकी अशुद्धता का आपको बताना है, तो यहाँ पर रहेगा उपयुक्त सभी की। पोलियो ड्रॉप तथा चेचक के टीके के बीच कितने दिन का अंतर होना चाहिए? तो आप ऑप्शन में बता सकते हैं कि कितने, तो दस दिन, पंद्रह दिन, बीस दिन और पच्चीस दिन। तो कितने दिन का अंतर होना चाहिए? तो वो हमारे हैं पंद्रह दिन का अंतर होना चाहिए। कुपोषण तथा यहाँ पे चलिए, कुपोषण तथा डॉट डॉट में गहरा संबंध है। तो चिंता क्या है, चिता के समान है। पहला देखिए ऑप्शन चिंता, दूसरा है प्रसन्नता, तीसरा है कर्मठता, चौथा है आपका सुंदरता। तो जो कुपोषण है, कुपोषण तथा चिंता में क्या है, गहरा संबंध है। नेक्स्ट चलिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, डॉट डॉट तथा रिकेट्स रोग में कैल्शियम की अधिक मात्रा दी जाती है। यानी ऐसा कौन सा रोग है जिसमें कैल्शियम की मात्रा अधिक दी जाती है? तो ये आपको बताना है इसमें। तो यहाँ पे आप बता सकते हैं कि ऐसा कौन सा रोग है जिसमें कैल्शियम की मात्रा अधिक है। तो स्कर्वी है, ज्वर है, बेरी बेरी है और आपका ऑस्टियोमलेशिया है। तो आपको बता दें कि ऑस्टियोमलेशिया जो है उसमें क्या होता है, कैल्शियम की मात्रा अधिक दी जाती है। इसलिए आपका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा आपका कैल्शियम, आपका डी यानी ऑस्ट्रोमलेशिया। सिक्स का क्या रहेगा आपका? डी रहेगा। नेक्स्ट चलते हैं। पानी में घुलनशील विटामिन है तो आपको पता ही है कि पानी में घुलनशील विटामिन कौन से हैं, तो यहाँ पे ऑप्शन देखिए, vitamin E, vitamin K, vitamin B, vitamin A. तो पानी में घुलनशील विटामिन कौन से हैं ये आपको मैं बताना है। तो ये विटामिन है आपका विटामिन बी प्लस सी, ये दोनों ही क्या है, पानी में घुलनशील विटामिन है। गर्भ धारण करने का निश्चय पता चलता है तो आपको पता है उल्टी आने पर पेट बढ़ना तथा मूत्र में हार्मोन्स का मिलना और रक्तचाप बढ़ना। तो आपने जो प्रेगनेंसी टेस्ट वाला ऐड देखा ही होगा, तो उसमें क्या बताया जाता है कि मूत्र आपका यूरिया की कुछ बूंदें उसमें डाली जाती हैं गैजेट में और वो बताने लगता है कि आप मतलब आपने अचीव किया है प्रेगनेंसी या नहीं किया। तो मूत्र में हार्मोन्स का मिलना ही क्या बताता है, गर्भ धारण करने का निश्चित करता है। तो राइट आंसर जो रहेगा वो रहेगा सी। थायराइड थायरॉक्सिन हार्मोन्स का स्राव होता है तो किससे होता है? ऑप्शन देखिए, ए कह रहा है थायराइड ग्रंथि से, बी कह रहा है आपका पैराथायराइड ग्रंथि से, सी कह रहा है यकृत से, जबकि डी कह रहा है अमाशय से। तो किससे होता है थायरॉक्सिन ग्रंथि हार्मोन्स का स्राव? तो आपका जो राइट आंसर है वो रहेगा थायराइड ग्रंथि से, यानी राइट आंसर है ए वो रहेगा। प्रसव के बाद स्त्री को निम्न में से क्या नहीं करना चाहिए? ठंडा पानी नहीं पीना चाहिए, ज़्यादा काम नहीं करना चाहिए, मालिश करवानी चाहिए, आराम करना चाहिए। तो प्रसव के बाद स्त्री को क्या नहीं करना चाहिए? तो वो था ठंडा पानी नहीं पीना चाहिए। नेक्स्ट चलिए, कुष्ठ रोग फैलता है माइकोबैक्टीरियम लेप्री से, प्लाज्म प्लाज्मोडियम से, बैसिलस से, इसमें से कोई नहीं। तो जो कुष्ठ रोग है आपका वो फैलाता है आपका माइकोबैक्टीरियम आपका लेप्री से। नेक्स्ट चलते हैं। गृह विज्ञान की प्रकृति है विज्ञान, कला, कला तथा विज्ञान, इनमें से कोई नहीं। तो जो गृह विज्ञान की प्रकृति है वो आपकी है कला तथा विज्ञान। राइट आंसर जो रहेगा वो रहेगा सी। नेक्स्ट चलते हैं, क्वेश्चन काफ़ी अच्छे हैं तो आप कहीं ना जाए, प्रैक्टिस करें, क्योंकि प्रैक्टिस ही क्या है, सफलता का एकमात्र सूत्र है। कोशिका के जीवन का मूल आधार मुख्य रूप से क्या है जिसके ना रहने पर कोशिका मृत हो जाती है या मृत मानी जाती है? तो जो मूल आधार है उसके लिए बताना है। ऑप्शन है आपका माइटोकॉन्ड्रिया, दूसरा है आपका सेड्रो सेड्रोऑल और तीसरा है केंद्रक, चौथा है आपका जीव द्रव्य। तो आपका बारे में है कि कोशिका मृत हो जाती है जब जब केंद्रक क्या करे, केंद्रक ना हो। नेक्स्ट चलिए आपका है गोबेल्ट कोशिका क्या है, तो ये आपको बताना है। गो आपका गोबेल्ट कोशिका क्या है, तो ये यह वह कोशिका है जो कोशिका विभाजन में सहयोग करती है, यह भोजन के चयापचय में भाग लेती है, यह आपका है म्यूकस या श्लेष्मा उत्पन्न होती है, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो आपको यहाँ पे बताना है कि कौन सा राइट आंसर है। तो ये क्या है आपका, यह भोजन के चयापचय में भाग लेती है। नेक्स्ट चलते हैं, मानव शरीर के मस्तिष्क कोश की अस्थियों पर किस प्रकार की संधि से जुड़ी होती हैं? चल संधि, अचल संधि, कब्जा संधि, अपूर्ण संधि। तो यहाँ पे आपको बताना है कि राइट आंसर कौन सा रहेगा, तो वो हमारा रहेगा अचल संधि।
नेक्स्ट चलते हैं, पर्यावरण प्रदूषण की समस्या एक विशाल विकासशील देशों की समस्या है, विकसित देशों की समस्या है, भारत की समस्या संपूर्ण विश्व की समस्या है। तो पर्यावरण समस्या क्या है? कोविड की तरह संपूर्ण विश्व की समस्या है। सभी प्रकार की शर्करा का सरलतम रूप है आपका फ्रक्टोज, लैक्टोज, ग्लूकोज और आपका है लैक्टोज। तो यहाँ पे आपको बताना है कि क्या आंसर राइट रहेगा। तो सभी प्रकार की शर्करा का सरलतम रूप जो कहा जाता है वो हमारा होता है ग्लूकोज, क्योंकि इससे ज़्यादा सरलतम रूप नहीं हो सकता शर्करा का। नेक्स्ट देखिए, क्योंकि जो धावक होते हैं उन्हें क्या करा जाता है, उन्हें जब वो एनर्जी चाहिए होती है तो उन्हें ग्लूकोज पिलाया जाता है। हम भी नॉर्मल रूप से क्या पीते हैं, ग्लूकोज पीते हैं शरीर में पावर के लिए। नेक्स्ट चलिए, खेल के मैदान की उपयोगिता में होता है शारीरिक विकास, सहकारिता की भावना का विकास, मनोरंजन होता है, उपयुक्त सभी। तो यहाँ पे जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा डी, उपयुक्त सभी। आपका है सौदायिक क्या है? पुरुष धन, स्त्री धन, पुत्र धन, इनमें से कोई नहीं। तो आपको पता है सौभाग्यवती भव या सौभाग्य सौभाग्यदायिनी, इस तरह के शब्द जो सौ आता है वो स्त्रियों के ही आगे लगता है। तो यानी ये क्या है, स्त्री धन है। नेक्स्ट चलिए, मानव शरीर में पसलियों की संख्या होती है। तो जो मानव शरीर है उसमें पसलियों की संख्या कितनी होती है ये बताना है। दस, अट्ठाईस, बारह आपकी है फोर्टी एट। तो यहाँ पे जो राइट आंसर रहेगा वो रहा है बारह रहेगा, यानी सी, सी यानी बारह। निम्न में से किस यंत्र द्वारा घर में सबसे ज़्यादा श्रम की बचत होती है? तो पहला देखिए, ए कह रहा है अलमारी, बी कह रहा है गीजर, सी कह रहा है मिक्सर, डी कह रहा है आपका वैक्यूम, वैक्यूम क्लीनर। तो किससे ज़्यादा बचत होती है श्रम की? तो वो हमारा है आपका मिक्सी, क्योंकि हर समय कुछ ना कुछ पीसने का रहता है। चलिए, मानव शरीर की सबसे बड़ी वस्तु क्या है? मांसपेशियां हैं, कोशिकाएं, अस्थियां हैं, इनमें से कोई नहीं है। तो मानव शरीर की सबसे बड़ी आपको पूछा जा रहा है वस्तु, तो आपको बताना है कि कौन सी है इसमें। तो बाईस का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा हमारा अस्थियाँ। नेक्स्ट चलते हैं आपका वेली यानी आपकी तुंद क्या है? तो यह एक पेशी, एक प्रकार की संधि है, यह एक प्रकार की मांसपेशी है, यह पेशी का मध्य भाग है, यह पेशी का मूल स्थान है। तो आपको बताना है कि तुंद क्या है, तो ये क्या है, यह पेशी का मूल स्थान है। यह राइट आंसर जो रहेगा वो रहेगा डी। पेशियों के विकास के लिए आवश्यक है प्रोटीन युक्त भोजन, व्यायाम व विश्राम, स्वच्छ वायु, इनमें से सभी। तो आपको बताना है कि पेशियों के विकास के लिए क्या आवश्यक है, तो इनमें से सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। आपका है कायम क्या है? एक प्रकार का पाचक रस है। पे, आपके पेशियों को ऑप्शन बी कह रहा है पेशियों का संकुचन एवं विमोचन है, सी कह रहा है भोजन का अवशोषण है, डी कह रहा है आमाशय भित्ति में भोजन का लेह के रूप में होना है। तो आपको 25 का राइट आंसर बताना है कि आपका कायम का है, तो यह है आमाशय की आमाशय भित्तियों में भोजन का लेह रूप में होना है। आंसर आपका डी।
अंतः आपका अंतः श्वसन की क्रिया कहाँ होती है? अंगों में, अस्थियों में, ऊतकों में, इनमें से सभी में। तो आपको बताना है तो राइट आंसर जो रहेगा 26 का वो रहेगा अंतः श्वसन की क्रिया कहाँ होती है? ऊतकों में होती है। अंतः श्वसन की क्रिया ऊतकों में होती है। एंजाइम क्या है? यह एक रासायनिक पदार्थ है, यह किसी पदार्थ तथा उचित वातावरण से क्रिया करता है। यह स्वयं परिवर्तित हुए बिना अन्य पदार्थों की रासायनिक क्रिया को प्रभावित करता है। उपयुक्त सभी। तो आपका ट्वेंटी सेवन का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा उपयुक्त सभी, क्योंकि एंजाइम यही सारे काम करता है। नेक्स्ट देखिए, वसा में घुलित विटामिन है, तो आपको पता ही है कि वसा में घुलित विटामिन कौन सा है, तो vitamin E, vitamin A, vitamin B, vitamin A और विटामिन ए तथा विटामिन ई दोनों। तो आपका जो राइट आंसर रहेगा ट्वेंटी एट का वो रहेगा डी, यानी विटामिन ए तथा विटामिन ई दोनों। चलिए, प्लाज्मा में पाई जाने वाली प्रोटीन, तो कौन सी प्रोटीन प्लाज्मा में पाई जाती है ये आपको बताना है। तो आपका है आपका है ग्लोब्यूलिन, आपका है ग्लोब्यूलिन, आपका है फाइब्रिनोजन, आपका है एल्बुमिन। तो इनमें से सभी क्या है, यही पाए जाते हैं प्लाज्मा में। इनको ऐसे याद रखो, ग्लो फाई एल्यू, ग्लो फाई आपका है एल्ब्यू, ग्लोफाई एल्बू, तीनों ही क्या होते हैं, प्लाज्मा में पाए जाने वाले प्रोटीन हैं। निम्न में से किस वस्तु को उत्सर्जन स्वस्थ उत्सर्जन स्वस्थ व्यक्ति के मूत्र में नहीं होता? तो यानी ऐसी कौन सी निष्कासित होता है आपके यूरिया में जो एक स्वस्थ व्यक्ति के मूत्र में नहीं होता है? तो यूरिया, यूरिक एसिड, ग्लूकोज और नमक। आपको बताते हैं जो डायबिटीज के पेशेंट होते हैं उनकी मुख्य पहचान यही होती है कि उनके मूत्र में क्या होता है, ग्लूकोज का निष्कासन होता है। जब वो टॉयलेट करते हैं तो जहाँ करते हैं वहीं पे चेंटे लगना चालू हो जाते हैं मिठास की वजह से। तो स्वस्थ व्यक्ति के मूत्र में नहीं निष्कासित होता है तो वो हमारा ग्लूकोज, ये डायबिटीज पेशेंट के या मधुमेह रोगी के शरीर से ही निष्कासित होता है, जबकि यूरिक एसिड हमारे निकलता है, नमक निकलता है, यूरिया निकलता है। दालों तथा फलियां किस पोषक तत्व की उत्तम स्रोत हैं? तो वसा, खनिज लवण, कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन। यहाँ पे पूछा जा रहा है दालें तथा फलियां, तो ये दाल हो गया और आपकी फली हो गई, तो ये पूर्णतः स्रोत होती हैं प्रोटीन की। राइट आंसर जो रहेगा वो रहेगा डी। आप देखिए थर्टी टू का, शरीर में श्वेत की अधिकता होने पर ग्लूकोज त्वचा के नीचे किस ऊतक के रूप में जमा हो जाता है? तो आपको बत्तीस का राइट आंसर बताना है। तो संयोजी ऊतक, संश्लेषित ऊतक, आपका है एडिपोज, आपका एडिपोज ऊतक और इनमें से सभी। तो आपको बताना है बत्तीस का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा हमारा एडिपोज ऊतक। मसालों के अधिक प्रयोग से किस अम्ल का आपका स्रवण अधिक होता है? कार्बनिक अम्ल, आपका हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, ये दोनों और इनमें से कोई नहीं। तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा बताना है तो वो रहेगा हाइड्रो हाइड्रो आपका हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, यानी बी वाला बिल्कुल सही है, एक सौ तैतीस, वो तैतीस का। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से संयुक्त राष्ट्र संघ की कौन सी संस्था बच्चों तथा माता को रोग से बचाने तथा उनका कल्याण करने के लिए बनाई गई है? तो पहला ऑप्शन है यूनिसेफ, दूसरा है केयर, तो तीसरा है रेड क्रॉस सोसाइटी और ये सभी। तो आपको चौंतीस का राइट आंसर जो बताना है वो रहेगा हमारा यूनिसेफ यूनिसेफ। ये क्या करती है? बच्चों तथा माताओं के काम, माताओं के रोग से बचाने तथा उनका कल्याण करने के लिए बनाई गई है। प्रत्येक बार फस, फ, आपका फ़सल के समय खरीद लेना चाहिए। तो यानी ऐसी कौन सी चीज़ है जिसे हम फ़सल पर ही खरीद लेना चाहिए? तो वो हमारी है, आपको बताना है चावल, आटा, घी, आलू। तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा हमारा चावल। इसको क्या है, प्रत्येक वर्ष के क्या है, फ़सल के समय खरीद लेते हैं। सबसे ज़्यादा दुनिया का शोर निम्न में से किससे है? तो सबसे ज़्यादा ध्वनि किससे निकलेगी? पहला देखिए फौजी राइफल, तीसरा है हवाई हवाई हमले में रसायन आपका है लाउड स्पीकर और रॉक संगीत। तो सबसे ज़्यादा ध्वनि की बात करें तो आपका राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ए, यानी फौजी राइफल। तो आपका जो थर्टी सिक्स है उसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा हमारा फौजी राइफल। नेक्स्ट चलते हैं। सारे क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण हैं तो आप कहीं जाइएगा ना तथा स्पीड से कराए जा रहे हैं जिससे कि आपको भी कोई परेशानी ना हो। स्मॉग तथा वायु प्रदूषण से उत्पन्न धूम कोहरा के लिए अत्यधिक महत्वपूर्ण है। नाइट्रोजन के ऑक्साइड, हाइड्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन। तो आपको बताना है थर्टी सेवन का राइट आंसर क्या रहेगा, तो आपका रहेगा नाइट्रोजन के ऑक्साइड। ठीक है, क्या महत्वपूर्ण है? नाइट्रोजन के ऑक्साइड। गर्भावस्था में रक्त अल्पता से बचने का उपाय पर्याप्त विश्राम करना, दूध पीना, प्रतिदिन विश्राम करना, पर्याप्त मात्रा में पौष्टिक एवं संतुलित आहार करना। तो आपको पता है रक्त अल्पता से बचना है तो हमें क्या करना है, पर्याप्त मात्रा में पौष्टिक एवं संतुलित आहार ग्रहण करना है। दांतों के स्वास्थ्य के लिए गर्भ गर्भकाल में कौन सा पदार्थों का उपयोग करना चाहिए? आम का, संतरा का, अमरूद का, चीकू का। क्योंकि गर्भकाल में क्या होता है, व्यक्ति के कम जब हाँ क्या होता है, शरीर में कमजोरी आ जाती है, तो क्या किसका उपयोग करना चाहिए दांतों की सुरक्षा के लिए? तो वो हमारा संतरा, क्योंकि ये स्रोत है विटामिन सी का। विटामिन सी क्या करता है, दांतों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, या दांतों का विटामिन विटामिन है विटामिन सी। छोटे कद की स्त्री को प्रमुखता निम्न में से कैसे वस्त्र पहनने चाहिए? आड़ी धारी वाले, लंबी धारी वाले, फूल फूलों तथा बड़ी पत्तियों वाले, चार खाने वाले डिजाइन के। तो आपको बता दें जो नाटी होती हैं, छोटे कद की स्त्रियां होती हैं, उन्हें लंबी धारी वाले वस्त्र पहनने चाहिए। उनसे उससे क्या होता है कि उनकी लंबाई बढ़ जाती है।
नेक्स्ट चलते हैं, यदि उनको क्षार युक्त साबुन में घोला जाए तो वह कड़ा हो जाता है, पतला हो जाता है। ऊन के बारे में पूछ रहा है, हम एक वीडियो बता चुके हैं जिसकी मुख्य मुख्य मतलब रेशों की हमने उसमें विशेषता बताई है। तो पहला देखिए, कड़ा हो जाता है, पत, आपका पतला हो जाता है, मोटा हो जाता है, चमकीला हो जाता है। तो आपका जो रहेगा राइट आंसर वो रहेगा कड़ा हो जाता अगर इसे क्षार में धोते हैं तो। शरीर में रोगों से लड़ने की क्षमता को कहा को कहा जाता है संक्रमण आपका है, आपका दूसरा भी आंसर है उपद्भवन, आप शक्ति और निसंक्रमण और रोग प्रतिरोधक क्षमता। तो जो शरीर से लड़ने की क्षमता जो जो हमारे अंदर होती है उसे हम कहते हैं रोग प्रतिरोधक क्षमता। राइट आंसर जो रहेगा वो रहेगा डी। रासायनिक भी संक्रमा भी संक्रामक है, नीला होता है, ब्लीचिंग पाउडर, पोटेशियम परमैंगनेट और इनमें से कोई नहीं। तो आपको राइट आंसर बताना है तो वो हमारा रहेगा इनमें से कोई नहीं। रासायनिक विसंक्रामक है। तैतालीस का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा डी। आपका है एमबी, आपका एम्बीविक पेचिस फैलाने का कारण है अमीबा का, बे, आपका बेसिलस का, बेसिलस बेसिलरी का, बे, आपका है सैलमन सैल्मोनेला का। तो सेम आपका राइट आंसर जो रहेगा चवालीस का वो आपको बताना है तो वो रहेगा अमीबा का। विब्रो कोलोरा नाम जीवाणु फैलाता है टाइफाइड को, पैराटाइफाइड बी को, हैजा को, मलेरिया को। तो विब्रो कोलोरा नामक क्या है? तो पैंतालीस का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा हैजा को, यानी विब्रो कोलोरा नामक जीवाणु हैजा को फैलाता है। बालक की किस अवस्था में ईर्ष्या भाव उत्पन्न होती है? तो आपका है एक से डेढ़ वर्ष में, आपका है आधा वर्ष में, आपका है दो से ढाई वर्ष में और आपका है तीन से चार वर्ष में। तो ये पूछा जा रहा है कि किस अवस्था में ईर्ष्या भाव पैदा हो जाता है? तो इस ईर्ष्या भाव जो पैदा हो जाता है वो दो से ढाई साल की अवस्था में। चिकनाई के धब्बे छुड़ाने के लिए उपयुक्त विधि है रासायनिक विधि, अवशोष अवशोषक विधि, घातक विधि, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो आपका फोर्टी सेवन का जो राइट आंसर रहेगा वो आपको बताना है तो वो रहेगा अवशोषक विधि। नेक्स्ट चलते हैं, मनुष्य के उत्तम स्वास्थ्य के लिए आवश्यक खनिज लवणों की संख्या है। तो आपको बताना है कि कितने खनिज लवणों की संख्या है मनुष्य के स्वास्थ्य के लिए, तो वो हमारा राइट आंसर जो रहेगा वो रहेगा चौबीस। चौबीस खनिज लवणों की आवश्यकता है। वसा पर पाचन क्रिया करने वाले एंजाइम को कहते हैं। तो जो वसा पर पाचन क्रिया करता वो एंजाइम होता है अव्या अव्यालो अव्यालोटिक एंजाइम आपका है प्रोटोलो प्रोटोयोलाइटिक एंजाइम और नेक्स्ट देखिए आपका कौन सा रहेगा, आपका फोर्टी नाइन में हम चल ही रहे तो आपका रहेगा लाइपोपोलिक एंजाइम, पॉलिटिक एंजाइम और आपका है एमाइलेज। तो आपका राइट आंसर जो रहेगा वो रहेगा आपका लाइपोलिटिक एंजाइम। नेक्स्ट चलते हैं, संक्रामक रोग फैलता है वायु द्वारा, जल द्वारा और जीव जंतुओं द्वारा, इनमें से सभी, इनमें से सभी। तो आपको बताना है कि संक्रामक रोग कैसे फैलता है। तो आपका यहाँ पे जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा रहेगा इनमें से सभी, यानी जल द्वारा भी, वायु द्वारा भी और जीव जंतुओं द्वारा भी। मलेरिया रोग किस जीव द्वारा फैलता है? तो सीसी मक्खी, मादा एनोफिली, आपको एनिफ्लीज आपका है, आपका है सात मैनुला जीवाणु और इनमें से सभी। तो आपका है राइट आंसर आपको बताना है फिफ्टी वन का, तो जो रहेगा मादा एनोफिलीज मक्खी के द्वारा मलेरिया फैलता है। जा, जानकारी प्रसार शिक्षा प्रक्रिया कौन सा क्रम है? तो पहला, तीसरा, पांचवा और आठवां। तो आपको बताना है फिफ्टी टू का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा कौन सा क्रम है, तो ये हमारा है पांचवा, जानकारी प्रसार शिक्षा पांचवा क्रम है। भारत सेवक समाज समाज की स्थापना हुई है तो आपको उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ इक्यावन, उन्नीस सौ उनचास। तो आपको यहाँ पर राइट आंसर बताना है तिरपन का, तो वो हमारा रहेगा आपका उन्नीस सौ बावन, नाइनटीन फिफ्टी टू में। कस्तूरबा गांधी ट्रस्ट की स्थापना की गई है एक अप्रैल उन्नीस सौ तिरपन में, एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन में, एक अप्रैल उन्नीस सौ पचास में और अप्रैल उन्नीस सौ पैंतालीस में। तो यहाँ पे राइट आंसर जो रहेगा आपका चौवन का वो क्या रहेगा, यहाँ पे आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, तो वो रहेगा अप्रैल उन्नीस सौ पैंतालीस, यानी स्वतंत्रता से पहले। कस्तूरबा गांधी ट्रस्ट। शिशुओं में हड्डियों की संख्या होती है लगभग पूछा है, तो आपको पचपन का राइट आंसर बताना है। ऑप्शन देखिए सौ, आपका चार सौ, दो सौ और तीन सौ। तो इसमें क्या कहा है, लगभग पूछा है, तो हमारे शिशुओं की जो हड्डियाँ होती हैं वो तीन सौ होती हैं, जबकि हम हमारे अंदर कितनी होती हैं, दो सौ छः होती हैं। उद्यानों के अतिरिक्त और किस प्रकार की खाली स्थान का निर्माण विभिन्न संस्थाएँ करती हैं? घास के मैदान, खेलने के मैदान, पार्क और इनमें से कोई नहीं। तो आपको जो राइट आंसर है वो बताना है, तो वो हमारा रहेगा इनमें से सभी खाली जगहों के उद्यानों के अतिरिक्त। गर्भवती माता के लिए प्रसव पूर्व सेवाएँ किस संस्थान में उपलब्ध हैं? तो प्रसूति केंद्रों में, प्रसूति गृहों में, प्रसूति अस्पतालों में, इनमें से सभी। तो किस संस्थाओं में है तो उपयुक्त सभी, यानी राइट आंसर जो रहेगा वो रहेगा डी। विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी डब्ल्यू एच ओ ने एक विश्वव्यापी विसंक्रमणीकरण कार्यक्रम लागू किया है, तो वो आपको बताना है कि क्या है। तो आपको राइट आंसर है वो क्या रहेगा ये बताओ। उन्नीस सौ बहत्तर में, उन्नीस सौ अड़तालीस में, उन्नीस सौ छिहत्तर में और उन्नीस सौ पिचासी में। तो आपको बताना है सब में मई मई लगी हुई है। तो विश्वव्यापी विसंक्रमीकरण कार्यक्रम कब लागू हुआ ये आपको बताना है। तो वो हमारा है एक मई 1948 में, एक मई 1948 में। आपका हेपेटाइटिस बी वैक्सीन की तीसरी खुराक देनी चाहिए। तो आपके हेपेटाइटिस बी जो वैक्सीन है उसकी तीसरी खुराक कब देनी चाहिए ये आपको बताना है। तो आपका 59 का जो रहेगा वो हमारा रहेगा पहली खुराक के छः महीने बाद, यानी पहली खुराक लग गई उसके ठीक छः महीने बाद। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि कोविड की जो वैक्सीन है, कोविड कोविडशील्ड, उसकी पहली खुराक के बाद दूसरी खुराक कितने महीने बाद लगती है या कितने दिनों के बाद दी जाती है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में जाकर बता सकते हैं। तो आपको पता है कि बी हेपेटाइटिस बी वैक्सीन की तीसरी खुराक कब लगती है, पहली खुराक। कौन से प्रदूषण से व्यक्ति को घुटन, सिर दर्द, अतिसार, भारीपन, भूख न लगना आदि लक्षण देखने को मिलते हैं? तो आपको बताना है कि कौन सा प्रदूषण है जिससे ये सारे लक्षण देखने को मिलते हैं। तो पहला ऑप्शन देखिए जल प्रदूषण, दूसरा ध्वनि प्रदूषण, तीसरा वायु प्रदूषण और चौथा देखिए इनमें से सभी। तो आपको साठ का आंसर बताना है कि कौन सा प्रदूषण है जिसके ये सिम्टम नजर आते हैं। तो हमारा है वायु प्रदूषण। नेक्स्ट चलिए, मृदा को प्रदूषित करने में सर्वाधिक योगदान होता है प्रदूषित जल, प्रदूषित वायु, घरेलू आपका है अपमार्जक, इनमें से सभी। तो आपका इकसठ का जो आंसर है जिसमें मृदा को प्रदूषित करने के आपके नजर आते हैं, तो ये क्या है, योगदान किसका है, तो इन सभी का है, मृदा यानी मिट्टी को प्रदूषित करने में। अब गर्भावस्था में कौन सी समस्या उत्पन्न होने का भय रहता है, तो गर्भपात, अपरिपक्वता, गुर्दे का संक्रमण, इनमें से सभी। तो आपको बताना है कि कौन सा आंसर बिल्कुल सही है। तो देखें कि इनमें से सभी जो है बिल्कुल सही है, क्योंकि ये सभी डर रहते हैं गर्भावस्था में। नेक्स्ट चलते हैं और क्वेश्चनों को देखते हैं। क्वेश्चन काफ़ी इंपोर्टेंट है। गर्भावस्था में आठवें महीने में वृद्धि हो जाती है रक्तचाप की, धड़कन की, श्वसन आपकी है श्वसन की, इनमें से सभी। तो आपको तिरसठ का राइट आंसर बताना है। तो आपकी बताना है कि किसकी वृद्धि हो जाती है, तो वो हमारा रक्तचाप की यानी आपके ब्लड प्रेशर की जो है वृद्धि हो जाती है। गर्भधारण का परीक्षण जन्य लक्षण है, तो कौन सा परीक्षण जन्य लक्षण है ये आपको बताना है। तो रक्त में शर्करा की मात्रा बढ़ना, रक्तचाप बढ़ना, शरीर का वजन बढ़ना, मूत्र में हार्मोन का पाया जाना। तो गर्भधारण गर्भधारण का परीक्षण जन्य लक्षण कौन सा है, तो वो हमारा मूत्र में हार्मोन का पाया जाना। गहरी सांस लेते समय लगभग कितनी वायु फेफड़ों में भरी व निकाली जा सकती है, तो आपका ऑप्शन है सोलह सौ घन सेमी, चौदह सौ घन सेमी, आपका सोलह सौ चालीस घन सेमी, पंद्रह सौ चालीस घन सेमी। तो आपका पैंसठ का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा हमारा सी, यानी सोलह सौ चालीस घन सेमी। तंत्रिका तंत्र के भाग हैं केंद्रीय तंत्रिका, पर, परिधीय तंत्रिका तंत्र, स्वायत्त तंत्रिका तंत्र, ये तीनों। तो आपको बताना है इसमें जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा हमारा ये तीनों, यानी केंद्रीय, परिधीय और स्वायत्त, तीनों ही भाग हैं तंत्रिका तंत्र के। वसा पर पाचन क्रिया करने वाले एंजाइम को कहते हैं। तो आपका ऑप्शन देखिए, अमिया लोटे, अमिया लोटिक एंजाइम आपका है, प्रोटो प्रोटियोलाइटिक एंजाइम आपका है, लाइपो आपका लाइपोलिटिक एंजाइम आपका है, एमाइलेज एंजाइम। तो आपको बत, इसमें जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा रहेगा आपका लाइपोलिटिक एंजाइम, वसा का पाचन क्रिया करने वाले एंजाइम को कहते हैं। ठीक है, संक्रामक रोग फैलता है वायु द्वारा, जल द्वारा, जीव जंतुओं द्वारा, इन सभी के द्वारा। तो 68 का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा इन सभी के द्वारा। प्राथमिक चिकित्सा क्या है? डॉक्टर द्वारा दी गई चिकित्सा, पानी में डूबने पर दी गई चिकित्सा, डॉक्टर के पहुँचने से पहले रोगी को दी गई चिकित्सा, बिच्छू के काटने पर काटने पर पर दी गई चिकित्सा। तो यहाँ पर राइट आंसर जो रहेगा वो है डॉक्टर के पहुँचने से पहले दी गई चिकित्सा। 69 का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा हमारा सी। एक गर्भवती स्त्री को निम्न में से कितनी कैलोरी की आवश्यकता होती है? तो छत्तीस सौ कैलोरी, सत्ताईस सौ कैलोरी, पैंतीस सौ कैलोरी, तेईस सौ कैलोरी। तो जो हमारा राइट आंसर रहेगा वो हमारा रहेगा डी, यानी तेईस सौ कैलोरी। नेक्स्ट चलते हैं, निम्न में से किस प्रकार के बर्तन को साफ करने के लिए नींबू तथा नमक का प्रयोग होता है? चांदी, तांबे के तांबे के हर, हरी जंग लगे फर्नीचर, पत्थर। तो आपको बताएँ नींबू तथा नमक का प्रयोग हम किसको साफ करने के लिए करते हैं? तो वो हमारा है चांदी। ये नींबू और नमक से बहुत अच्छी साफ होती है। सूर्य की किरणों से निम्न कौन सा विटामिन प्राप्त होता है? तो विटामिन ए है, विटामिन के है, विटामिन डी है, विटामिन ई है। तो जहाँ पर राइट आंसर जो रहेगा सूर्य की किरणों से हमें विटामिन डी प्राप्त होता है। सेवेंटी टू का जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा सी। नेक्स्ट देखते हैं, नवजात शिशु की नाड़ी की गति प्रतिदिन प्रति मिनट होता है अस्सी बार, एक डेढ़ सौ बार, सौ बार और एक सौ बीस बार। तो आपका जो तिहत्तर का राइट आंसर रहेगा वो आपको बताना है, तो वो हमारा डेढ़ सौ बार। घर का सारा कूड़ा करकट जमा होना चाहिए कूड़ेदान में, रसोई के एक कोने में, घर के बाहर, इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना है कि कौन सा है सेवेंटी फोर का, तो ये हमारे कूड़ेदान में। आधुनिक समय में पर्दों, कालीन, फर्श इत्यादि के साफ करने का सर्वोत्तम यंत्र है झाड़ू, बुरुश, वैक्यूम क्लीनर, झाड़न। तो आपको बताना है सेवेंटी फाइव का जो राइट आंसर रहेगा वो है हमारा वैक्यूम क्लीनर, क्योंकि बात हो रही है आधुनिक युग की।
नाइट्रोजन गैस का प्रमुख कार्य है ऑक्सीजन की ज्वलनशीलता को कम करना, ऑक्सीजन की ज्वलनशीलता को बढ़ाना, कार्बन डाइऑक्साइड को शुद्ध करना, ओजोन के प्रभाव को कम करना। तो आपका सेवेंटी सिक्स का राइट आंसर जो रहेगा वो हमारी ऑक्सीजन की ज्वलनशीलता को कम करना। प्राकृतिक निसंक्रमण क्या है? रोगाणुओं का जल आपका है जलाना, रोगाणुओं को उबाल कर नष्ट कर देना, अल्ट्रावायलेट किरणों द्वारा नष्ट कर देना, आपका फिनाइल द्वारा रोगाणुओं को नष्ट कर देना। तो सेवेंटी सेवन का जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा रहेगा सी, यानी अल्ट्रावायलेट किरणों के द्वारा नष्ट कर देना। राष्ट्रीय जन सहयोग एवं बाल विकास संगठन आपका N I P C C D की स्थापना कब हुई? तो यहाँ पे देखिए चार जुलाई 1966 है, तीन मई 1975 है, पाँच जुलाई आपका 1978 है, आठ मार्च 1945 है। तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो 78 का वो रहेगा हमारा चार जुलाई 1966 है। आपका है संतान उत्पत्ति ईश्वर की देन है, इस अंधविश्वास का उन्मूलन किया जा सकता है शिक्षा द्वारा, व्यक्तिगत संपर्क द्वारा, भौतिक तथ्यों की जानकारी देकर, घर घर जाकर उपदेश देकर। तो 79 का जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा शिक्षा द्वारा। नेक्स्ट चलते हैं, संवातन क्या है? संवातन शुद्ध वायु को प्रवेश व अशुद्ध वायु का निष्कासन है, हल्की वायु का ऊपर उठना एवं भारी वायु का नीचे जाना आना है। कोई भी कार्य लंबे समय तक नहीं करना, कोई भी कार्य कोई कार्य ना करना। तो अस्सी का जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा क्या रहेगा? जो अस्सी का राइट आंसर रहेगा वो हमारा है हाँ हल्की वायु का ऊपर उठना एवं भारी वायु का नीचे आना। अस्सी का राइट आंसर रहेगा बी। कूड़े का आपका करकट को विसर्जन की उत्तम विधि है। तो क्या है? जलाकर जल प्रवाह में डालकर आपका खाद बनाना आपका है आपका भराव करने के लिए। तो जो इक्यासी का राइट आंसर रहेगा वो हमारा क्या रहेगा? आपका खाद बनाना। भोज्य पदार्थों को कौन सा जीव नष्ट करता है? आपका ये आपका है ये आपका यीस्ट, मोल्ड, बैक्टीरिया, इनमें से सभी। तो आपका जो भोज्य पदार्थ है उसको कौन सा जीव नष्ट करता है? तो वो हमारा है बैक्टीरिया। स्त्री के अंडाशय में कौन से हार्मोन्स निर्मित होते हैं ये आपको बताना है। तो आपका है प्रो, प्रो, आपका है प्रोजेस्ट्रॉन, आपका एस्ट्रॉन, आपका है रिलैक्सिन, इन सभी। तो आपका तिरसठ का जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा रहेगा ये सभी, यानी ये सभी निर्मित होते हैं। प्रो ए री, प्योरेरी, प्रो ए और री, ये कौन है? स्त्री के अंडाशय में हार्मोन निर्मित होते हैं प्योरी।
प्योरी से, यानी तीनों ही हार्मोन्स स्त्री के अंडाशय में हैं। थकान दूर करने के उपाय हैं कमरे का तापमान मौसम के अनुरूप होना, आसपास का वातावरण शांत होना, कोई भी कार्य लंबे समय लंबे समय तक नहीं करना और कोई कार्य ना करना। तो ये आपका बता, इसका जो राइट आंसर रहेगा थकान दूर तो आपका है कि कोई भी कार्य लंबे समय तक नहीं करना, यानी सी। खाद्य पदार्थों के संरक्षण के लिए कौन सी विधि अधिक वैज्ञानिक है? रासायनिक विधि, भौतिक विधि, आपका विकिरण विधि, इनमें से कोई नहीं। तो आपका 85 का जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा सी, यानी खाद्य पदार्थों की बात हो रही है तो हमारे संरक्षण के लिए तो वो हमारी विधि है विकिरण विधि। बच्चे के दूध के दांत होते हैं पंद्रह, अठारह, बीस और चौबीस। तो बच्चे के दूध के दांत जो होते हैं वो होते हैं हमारे बीस। या राइट आंसर रहेगा वो रहेगा सी, एट्टी सिक्स का। निम्न में से प्राकृतिक स्रोत से कौन सा तंतु प्राप्त किया जा सकता है? नायलॉन, सूत, पॉलिस्टर, यानी ए और बी दोनों। जब प्राकृतिक स्रोत की बात हो रही है और कौन सा तंतु प्राप्त किया जा सकता है तो आपको पता है प्राकृतिक तंतु कौन है? सूत है। और प्राकृतिक तंतु आपका कौन है? एट्टी सेवन का ये देखिए, हाँ, इसमें जो राइट आंसर है वो क्या रहेगा? हमारा सूत रहेगा, क्योंकि नायलॉन और पॉलिस्टर क्या है, ये दोनों ही आपके कृत्रिम रेशे हैं। नेक्स्ट चलते हैं, सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हैं तो आप बस बनिए रहिएगा। परिवार क्या है, ये भी आपकी सिलेबस से है। परिवार क्या है तो आपको बत, इसमें जो राइट आंसर है वो बताना। एक समूह है, एक समुदाय, एक सामाजिक संस्था है, एक भीड़ है। तो ये क्या है, एक सामाजिक संस्था की इकाई है, याद रखना परिवार, ठीक है। कपड़ों को काटने वाला कीड़ा होता है आपका, आपका है क्लीप मॉथ, सिल्वर फिश, आपका है क्यू, आपका है क्यू फेलिकस, और इसमें से कोई नहीं। तो कपड़े को काटने वाला कीड़ा जो है वो आपको बताना है, तो कौन सा होगा, तो वो हमारा है आपका क्लीप मॉथ। 89 का जो राइट आंसर रहेगा वो ए रहेगा, क्लीप मॉथ। नेक्स्ट चलते हैं, प्रथम चार सप्ताह में आने वाली शिशु मृत्यु का कारण है आपका है श्वास अवरोध, जन्मजात असम, असमानताएं, पूर्णकालिकता और इनमें इनमें से सभी। तो कौन कौन सा रहेगा? नब्बे का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा हमारा डी, यानी इनमें से सभी। यानी प्रथम चार सप्ताह में होने वाली शिशु की मृत्यु का कारण क्या हो सकता है? श्वास अवरोध भी हो सकता है, जन्मजात असामान्यताएं भी हो सकती हैं, असामान्यताएं और पूर्णकालिकता यानी पहले समय से पूर्ण पहले आ जाना, ठीक है, पूर्णकालिकता। सर्वप्रथम समाजशास्त्र शब्द का प्रयोग किस सन में किया गया था? तो वो है 1932, 1935, 1938, 1940। तो आपका जो राइट आंसर रहेगा इसमें वो है हमारा उन्नीस अड़तीस यानी एटीन थर्टी एट। इसमें समाजशास्त्र का प्रयोग किया गया था। राइट आंसर है वो हमारा सी। प्रसव का प्रकार नहीं है आपका, देखिए इसमें क्या है, संभाव्य प्रसव, प्राकृतिक प्रसव, आपका इंस्ट्रूमेंटल प्रसव और जटिलतापूर्ण प्रसव। तो आपका 92 का जो आंसर रहेगा, इसमें पूछा है प्रसव का प्रकार नहीं है तो संभाव्य प्रसव। प्राकृतिक होता है, जो नेचुरल होता है, आपका इंस्ट्रूमेंट यानी जो ऑपरेशन से होता है, जटिलता ये भी होता है, ठीक है। तो आवश्यकता मनुष्य की ऐसी इच्छा है जिसकी पूर्ति के लिए उसके पास पर्याप्त होना चाहिए, साधन, धन, प्रतिष्ठा और बचत। तो आपको बताना है 93 का जो आ, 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 वो रहेगा वो आंसर वो है हमारा साधन, क्योंकि पर्याप्त क्या होना चाहिए, साधन, तभी आप अपनी आवश्यकताओं का प्राप्त कर सकते हैं या इच्छा पूर्ति कर सकते हैं। गर्भ में शिशु के शरीर पर कैसा आपका रक्षार्थ पदार्थ रहता है? पतला, चिकना, मोम सदस्य चिकना, पानी जैसा ठंडा पतला, इनमें से कोई नहीं। तो आपका 94 का जो राइट आंसर है वो हमारा मोम सदृश चिकना, यानी बी आंसर बिल्कुल सही है 94 का, क्योंकि जो शिशु होता है उसके ऊपर इसी तरह की लेयर आती है मोम की तरह चिकनी। ठोस पूरक भोज्य पदार्थ नहीं है, पतली ठोस पूरक पूछ रहा है, भोज्य पदार्थ नहीं है। आपकी है पसली हुई सब्जी, मसले हुए फल, आपकी उबला हुआ आलू, जल में सब्जी। तो ठोस पूरक भोज्य पदार्थ नहीं पूछ रहा है, तो 95 का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा जल में सब्जी, यानी डी बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। फेफड़े के वायु कोश किस उपकला यानी एपिथेलियम के बने होते हैं? तो फेफड़े के वायु कोश जो एपिथेलियम है वो किसके बने होंगे? सल की स्तंभाकार, रौनक और इनमें से कोई नहीं, तो वो हमारे बने होते हैं सल्की के। 96 का जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा सल्की। बच्चों में कुल कितनी अस्थियां पाई जाती हैं? तैंतीस, चौंसठ, बाईस और उन, आपका है उनतीस। तो 97 का जो रहेगा वो हमारा है उनतीस। उनतीस क्या होती हैं? पक्ष में अस्थियां पाई जाती हैं। कंकाल तंत्र की सुडौलता एवं सौंदर्य प्रदान करने का तंत्र है। तंत्रिका तंत्र, पेशी तंत्र, परिसंचरण तंत्र और पाचन तंत्र। तो 98 का जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा रहेगा पेशी तंत्र। ये क्या करता है कि यही हमें क्या प्रदान करता है? सुडौलता और सौंदर्य। पारिया रोग होता है कानों में, दांतों में, आंखों में, नाक में। तो जो 99 का जो राइट आंसर है वो हमारा पारिया रोग कहाँ होता है? दांतों में।
प्लास्टिक की वस्तुएँ साफ करनी चाहिए चूने से, रख आपका राख से, सर्फ तथा साबुन से और नींबू से। तो सौ का जो आंसर रहेगा वो हमारा रहेगा सी, यानी सर्फ तथा साबुन से। किसी भी वस्तु के सजीव चित्रण हेतु सर्वोत्तम साधन है गाथा गायन, रासलीला, कठपुतली और नाटक। यानी बात आ रही है किसकी, सजीव चित्रण की, तो और बात है सर्वोत्तम साधन की, तो हमारा नाटक सबसे अच्छा सर्वोत्तम साधन होता है। नेक्स्ट चलते हैं। प्रचार कार्यकर्ताओं को निम्नलिखित कर्तव्य कौन से हैं? तो आपका है स्वावलंबी बनाना, प्रेरणा देना, रुचि जागृत करना और सभी। तो 102 का जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा क्या है, सभी है, क्योंकि ये स्वावलंबी बनाता है, प्रेरणा भी देता है और रुचि भी जागृत करता है। छोटा व्रत दर्शाता है भुजाओं में गति, रुकावट दोनों और कोई नहीं। तो जो छोटा व्रत है वो क्या दर्शाता है ये आपको बताना है, तो भुजाओं में गति दर्शाता है। चावल के पानी की तरह के सफ़ेद दस्त किस बीमारी का लक्षण है? अमीबा पेचिस के, द, आपका दंडाणुक पेचिस के, हैजा के, इनमें से कोई नहीं। तो आपका 104 का जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा हैजा के। कृत्रिम झील का दूसरा नाम क्या है? पर्व आपका पर्वत जलाशय, आपका है आपका है ट्यूबवेल और जल जल धाराएँ, उनमें से कोई नहीं। तो कृत्रिम झील का दूसरा नाम क्या है तो ये आपको बताना है। तो 105 का जो राइट आंसर है वो हमारा पर्वत जलाशय। प्रकृति में ऑक्सीजन का संतुलन बनाए रखते हैं कीड़े, जीव जीव जंतु, पेड़ पौधे, कीट पतंगे। तो 106 का जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा है पेड़ पौधे। ये हमारे प्रकृति में संतुलन बनाए रखते हैं। गोबर का सर्वोत्तम उपयोग है ईंधन के रूप में चलाना, घरों को लीपना, खाद बनाना, बायोगैस तथा अवशेष के रूप में खाद प्राप्त करना। तो 107 का जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा रहेगा डी, क्योंकि ये सबसे सर्वोत्तम है। अंडे में से मक्खी बनने में कितना समय लगता है? तो जो 108 है उसका जो राइट आंसर है वो हमारा है आठ दिन। 108 का ही क्या है, आठ दिन। ठीक है, मस्तिष्क के किस भाग को यानी अंडे से मक्खी बनने में कितना समय लगता है? तो 108 का राइट आंसर जो रहेगा वो हमारा आठ दिन। मस्तिष्क के किस भाग को शरीर का संतुलन का केंद्र माना जाता है? तो वो हमारा भाग कौन सा है? आपका है प्रमस्तिष्क, अनु अनुमस्तिष्क, पीत बिंदु और मस्तिष्क पुंछ। तो हमारा राइट आंसर जो रहेगा वो है अनुमस्तिष्क। इसको क्या माना जाता है? संतुलित केंद्र माना जाता है। ताल में समायोजन क्रिया किसके द्वारा संभव होती है? पीत बिंदु, आपका है रो आपका है रोटेशन, आपका है सिलियरी मांसपेशियां, आपका है रे, रेक्टल पेशी। तो यहाँ पे 110 का जो है राइट आंसर वो आपको बताना है। तो 110 का है आपका रेडो रेडोटिसन।
नेक्स्ट देखते हैं, अंडाणुओं का विकास होता है शैशवावस्था में, किशोरावस्था में, वयस्क संधि अवस्था में, बाल्यावस्था में। तो जो अंडाणु है उनका विकास कब होता है? तो अब हम आपको बता दें कि वयस्क संधि अवस्था में। जो राइट आंसर है वो हमारा है सी। एक मोटे व्यक्ति को खाने में कम प्रयोग करना चाहिए, तो वह है वसा, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और विटामिन। तो आपका 102 का जो राइट आंसर है वो रहेगा हमारा वसा, क्योंकि फैक्ट क्या करता है, मोटापा बढ़ाता है, क्योंकि ये जमा होता रहता है शरीर में। रेटिना किस अंग का भाग है? नाक का, आँख का, कान का, सिर का। तो आपके रेटिना की बात करें तो रेटिना किस अंग का भाग है? तो वो हमारी आँख का भाग है। मुंह से आरंभ होकर मलद्वार तक जो मार्ग जाता है उसे कहते हैं छोटी आंत, बड़ी आंत, पाचन यंत्र, पाचन तंत्र, आहार नाल। तो आपका एक सौ चौदह का जो राइट आंसर है वो हमारा रहता है कि, कि मुंह से कहाँ तक जा रहा है, मुंह से मलद्वार तक, तो वो हमारा पाचन तंत्र। विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? बेरी बेरी, स्कर्वी, रतौंधी और रिकेट्स। तो जो आपका राइट आंसर रहेगा 105 का वो हमारा जो रहेगा वो हमारा है रिकेट। 105 का जो राइट आंसर रहेगा कि विटामिन ए की कमी से क्या होता है, तो वो हमारा है रतौंधी। हमारे शरीर में निम्न में से कितने प्रतिशत जल से निर्मित होता है? कितने प्रतिशत जल है? तो अस्सी प्रतिशत, नब्बे प्रतिशत, पैंसठ से सत्तर प्रतिशत, अस्सी से नब्बे प्रतिशत। तो आपको बता दें कि यहाँ एक सौ सोलह का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा पैंसठ से सत्तर प्रतिशत। तो पृथ्वी पर कितने परसेंट जल है? इकहत्तर परसेंट जल है। तो हमारे शरीर में भी कितना पूछा जा रहा है कि कितने परसेंट जल से निर्मित है, तो वो है पैंसठ से सत्तर प्रतिशत जल। शरीर के किस अंग में त्वचा सर्वाधिक पतली पाई जाती है? हथेली, तलुए, चेहरे, इनमें से कोई नहीं। तो आपका 117 का जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा है चेहरे पर सबसे पतली क्या पाई जाती है? त्वचा पाई जाती है। शिशुओं को पूरक आहार देना आरंभ करना चाहिए। तो 118 का जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा सी, यानी छह माह की आयु में। नेक्स्ट चलते हैं, बाष्प, बाष्प आपका है बाष्प के दबाव से भोजन बनाना किस विधि के अंतर्गत आता है? प्रेशर कुकिंग, आपका स्टूइंग, उबालना और आपका है बेकिंग, बेकिंग। तो आपका 119 का जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा रहेगा प्रेशर कुकिंग। मस्तिष्क के भाग हैं बृहद मस्तिष्क, लघु मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क और इनमें से सभी। तो 120 का जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा सभी, यानी बृहद, लघु और मध्य मस्तिष्क। इस तरह याद कर सकते हैं, बृहद, लघु और मध्य, फिर मस्तिष्क।
तो आई होप हमने क्वेश्चनों को कर लिया है, यानी एक हम प्रैक्टिस सेट पूरा कर चुके हैं। तो आपको ये प्रैक्टिस सेट कैसा लगा ये कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तथा आज हम एक प्रैक्टिस सेट कर चुके हैं, इससे पहले हमने दो दिन पहले एक और प्रैक्टिस सेट डाला था। तो इसी तरह हम प्रैक्टिस सेट से क्या करेंगे, अपना रिवीजन करते रहेंगे और ये जो PDF है वो आपको हमारे telegram channel पर मिल जाएगी। तो आपको ये प्रयास कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तथा अपना ध्यान रखिए, होम साइंस से जुड़े रहिएगा, क्योंकि आपको क्या करना है कि हंड्रेड प्लस में स्कोर करना है, ये बिल्कुल निश्चित रखिए, क्योंकि हंड्रेड प्लस में आप स्कोर कर कर ही एक सीट पर निश्चित बैठ सकते हैं। तो अभी तक के लिए बस वॉचिंग के लिए धन्यवाद, ध्यान रखिए, टेक केयर।